हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। आज हम डिस्कस करने वाले हैं normalisation के बारे में कि ये किस तरीके से काम करता है SSC exams के अंदर। ठीक है, normalisation का फॉर्मूला आप सभी लोगों को मैंने पहले वीडियो में दिखाया ही था। ठीक है, उस पर हमें जाना भी नहीं है क्योंकि बहुत सारा डेटा सेट्स होता है तब जाके हम वो फॉर्मूला अप्लाई कर पाते हैं, तब जाके हमारे पास कुछ निकलता है। लेकिन अभी सीपीओ का पेपर हुआ, उसके आंसर की जाए, उसका नॉर्मलाइज स्कोर भी आपको देखने को मिला, रो स्कोर भी देखने को मिला, तो उसके बेसिस पे हम बता सकते हैं normalisation किस तरीके से काम करता है। ठीक है, SSC cgl 2018 टीयर 1 में जब पहली बार normalisation हुआ था तब भी मैंने आपको बताया था normalisation का एनालिसिस करके कि normalisation किस तरीके से हुआ है। ठीक है, cgl टीयर 2 में भी normalisation हुआ था, उसका भी एनालिसिस किया था, उसमें भी बताया था। तो जो लोग पुराने हैं वो चाहे तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं क्योंकि उन्हें पता है कैसे काम करता है। जो लोग नए हैं, SSC का एग्जाम देने वाले हैं, जिन्हें डाउट है कि normalisation में क्या क्या चीज़ें होती हैं, एक्यूरेसी वगैरह, जो भी आपके डाउट्स हैं, सारे के सारे डाउट्स इस वीडियो के अंदर मैं क्लियर कर दूंगा। ठीक है, तो मतलब this video is worth watching अगर आप normalisation समझना चाहते हो तो कंप्लीट तरीके से मैं आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ। SSC CPO 2019 का पेपर हुआ था तो उसका डेटा है मेरे पास, उसमें ही देखेंगे हम, कुछ एनालिटिक्स मैंने यूज करी है अपनी, और हम देखेंगे normalisation किस तरह से हुआ, पूरा प्रोसेस आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। तो without wasting any time let's move forward. देखो, ये है आपका normalisation का formula, that is very complex to understand. बस हमें ये पता होना चाहिए गिस्ट क्या है इसका, कि जो मल्टी शिफ्ट एग्जामिनेशन होते हैं आपके, जैसे SSC का cgl का हो गया अपना 18-20 शिफ्ट में पेपर होता है, तो उससे शिफ्ट में क्या होता है, कोई शिफ्ट अगर ईजी आ गई, कोई शिफ्ट मुश्किल आ गई, तो उसे बैलेंस कर दिया जाए, ठीक है, एवरेजिंग आउट कर दिया जाए, किसी को अनड्यू एडवांटेज ना मिले, इसलिए normalisation किया जाता है। और इसका फंडा ये होता है कि हम ये मान के चलते हैं टैलेंट पूल जो एक पर्टिकुलर शिफ्ट में रहेगा वो सेम रहेगा। ठीक है, तो हर शिफ्ट का लगभग एवरेज क्या जाना चाहिए, सेम जाना चाहिए, ये normalisation का फंडा होता है। उसके बाद अगर हम बात करें, देखो आपकी कितनी शिफ्ट थी, आपकी टोटल जो अगर हम सीपीओ की बात करें तो टोटल आपका 9 शिफ्ट में पेपर हुआ था। ठीक है, आ, आपका 9 तारीख से पेपर स्टार्ट हुआ था, 9 तारीख को शिफ्ट 1, शिफ्ट 2, ऐसे ही फिर 11, फिर 12, फिर 13, और कुछ लोगों का हुआ था आपका 30 तारीख को पेपर। तो टोटल 9 शिफ्ट हुई थी आपकी। बेसिकली 8 शिफ्ट में ज़्यादा बच्चे थे, 8 शिफ्ट में बहुत कम कैंडिडेट्स थे। ठीक है, तो 9 शिफ्ट में पेपर हुआ। जो हमारे पास डेटा आया वो 364 कैंडिडेट्स का डेटा आया, उन्होंने अपना स्कोर कार्ड भी भेजा। ठीक है, तो स्कोर कार्ड मैंडेटरी करा था मैंने, इसलिए तो कम लोगों का डेटा आया क्योंकि वो लोग स्नैपशॉट लेके नहीं रखते। लेकिन कोई बात नहीं, हम normalisation को बहुत अच्छे से एनालाइज कर सकते हैं इसमें। ठीक, और स्कोर कार्ड मैंने इसलिए लिया था जिससे कि मैं आपको प्रूफ भी दिखा सकूँ एक्यूरेसी से रिलेटेड कि एक्यूरेसी मैटर करती है या नहीं करती, क्योंकि प्रूफ दिखाना जरूरी होता है। आप कई बार एंटर करने में गलती कर देते हो तो वो हमें एरर्स भी हटाने पड़ते हैं, तो उसके लिए हमें स्क्रीन कार्ड, स्क्रीन, क्या कहते हैं, स्कोर कार्ड की जरूरत पड़ती है। ठीक, तो हम यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहले हम सब्जेक्ट वाइज बात करें, ओवरऑल सारी शिफ्ट में मिला के रीजनिंग के अंदर जो एवरेज लोगों का स्कोर गया है वो 36.9 गया है। अच्छा, जो जिन लोगों ने हमें डेटा दिया है वो सारे के सारे सीरियस एस्पिरेंट्स हैं, बहुत अच्छे एस्पिरेंट्स हैं जिन्होंने बहुत अच्छा अच्छा स्कोर किया है। ठीक है, अपने चैनल पे ज़्यादातर सीरियस एस्पिरेंट्स ही जुड़े हुए हैं और जो अच्छे नंबर लेके आते हैं, जिनका क्वालिफाई हो जाता है टीयर 1, जो आगे बढ़ना चाहते हैं, ज़्यादातर वही लोग सर्वे में भी पार्ट लेते हैं। ठीक है, तो जितने भी कैंडिडेट्स ने डेटा दिया ज़्यादातर अच्छे लोग हैं। ठीक है, बहुत अच्छे हैं पढ़ाई में, जिनका सिलेक्शन हो चुका है, ज़्यादातर उन लोगों का स्कोर कार्ड हमारे पास आया था। ठीक है, तो रीजनिंग में बात करें तो उनका 36.9 रहा, इंग्लिश में स्कोर रहा 32.9, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में 24.6 और जनरल अवेयरनेस में एवरेज इतना। तो आप ये चीज़ यहाँ पे समझ सकते हो कि रीजनिंग में लोग ज़्यादा स्कोर करते हैं, SSC में रीजनिंग का लेवल क्या होता है, ईजी होता है। इंग्लिश की बात करें, इंग्लिश का लेवल रीजनिंग के कंपैरिजन में थोड़ा सा मुश्किल रहेगा, लेकिन ये भी इतनी मुश्किल नहीं हो रही, लोग अच्छा स्कोर कर देते हैं इसमें। क्वांट में सबसे ज़्यादा लोगों को दिक्कत आ रही है और जनरल अवेयरनेस तो आपका लगभग रहता ही है, तो जनरल अवेयरनेस में लोग इतना ही स्कोर करते हैं, सोलह बीस, मतलब अगर आप बीस भी स्कोर कर रहे हो ना तो आपको बिल्कुल भी डिमोरलाइज नहीं होना कि पेपर में अच्छा नहीं होगा। cgl में पचास में से बीस आप स्कोर कर रहे हो, बाकी तीनों सेक्शन में बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हो, तब भी आपका सिलेक्शन के चांसेस रहेंगे, ठीक है। ये मैंने इसलिए ही टेबल बनाई है जिससे कि मैं आपको बता पाऊँ जनरली लोग कितना स्कोर करते हैं, ये अच्छे बच्चे हैं तो जो इतना स्कोर कर पा रहे हैं सीपीओ में, ठीक है। तो जो हमारे पास डेटा है उसका एवरेज रो स्कोर कितना रहा, एक सौ दस पॉइंट छह रहा। और नॉर्मलाइज्ड स्कोर की बात करूं तो एवरेज नॉर्मलाइज्ड स्कोर रहा एक सौ उन्नीस पॉइंट चार पाँच। लगभग आप देखोगे normalisation में अगर एवरेजिंग कर दें हम तो सबको लगभग नौ नंबर का फायदा मिला है। अब कुछ शिफ्ट में है जिसमें बारह तेरह नंबर का भी फायदा मिला, कुछ शिफ्ट ऐसी भी है जिसमें बिल्कुल भी फायदा नहीं मिला, कुछ शिफ्ट ऐसी भी है जिसमें एक दो नंबर घट भी गए। तो वो कौन कौन सी शिफ्ट है, उनका डेटा क्या क्या है, किस तरह से normalisation काम करता है, वो समझते हैं अब हम। सबसे पहले आया नौ तारीख का शिफ्ट वन, ठीक है। सबसे पहले आपको यही पेपर हुआ था, तो यहाँ पे मेरे पास क्या जो मैंने ग्राफ बनाया है ये रो स्कोर है, ये है नॉर्मलाइज्ड स्कोर। तो ग्राफ किस तरीके से चल रहा है, इस तरीके से चल रहा है। मतलब जैसे अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, सपोज करो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे आपके नंबर हैं अस्सी, तो हो सकता है यहाँ पे जो आपके नॉर्मलाइज्ड स्कोर हो वो कितना बन गया, चौरासी बन गया हो, ठीक है। इस तरह से चलता रहेगा। तो यहाँ पे अगर एक सौ पचास नंबर है आपके तो नॉर्मलाइज्ड स्कोर एक सौ छप्पन अट्ठावन ऐसे कुछ गया होगा। अभी देखेंगे कि हम क्या गया है, ठीक है। बस ये आइडिया है कि ग्रेजुअली इंक्रीज करेगा, मतलब अगर आपका स्कोर है, आपका क्या हो रहा है, स्कोर बढ़ रहा है, तो उसके साथ साथ आपके रो स्कोर बढ़ेगा तो नॉर्मलाइज्ड स्कोर भी बढ़ेगा, मतलब जो इंक्रीज होना चाहिए मार्क्स में वो ज्यादा देखने को मिलेगा। इस ग्राफ से ज्यादा क्लियर होगा। इस ग्राफ में क्या है, देखो नीचे तो रो स्कोर है, मतलब अगर आपका यहाँ पे देखो अस्सी नंबर आ रहे हैं तो यहाँ पे आपके जो मार्क्स बढ़ने वाले हैं वो चार नंबर बढ़ जाएंगे, तो नॉर्मलाइज होने के बाद आपका स्कोर कितना हो जाएगा, चौरासी हो जाएगा। ये नौ तारीख शिफ्ट वन की मैं बात कर रहा हूँ, बाकी में अलग अलग चलेगा। इसी तरह से अगर आपके यहाँ पे देखो एक सौ चालीस नंबर हो जाते हैं तो जो आपका जो स्कोर बढ़ेगा वो सिक्स पॉइंट फाइव मार्क्स से लगभग बढ़ जाएगा। नौ तारीख शिफ्ट वन में, पहले दिन की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो लगभग इस तरह का normalisation हमें देखने को मिला। तो मतलब अगर आपके रो मार्क्स अस्सी हैं तो चार नंबर का इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है, अगर एक सौ चालीस हैं तो आपके मार्क्स कितने बढ़ रहे हैं यहाँ पे सिक्स पॉइंट फाइव। लेकिन अगर दो बंदे हैं जिनका एक सौ चालीस नंबर है तो उनका जो इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा वो बिल्कुल सिक्स पॉइंट फाइव ही होगा, no matter what your accuracy is. तो एक्यूरेसी का यहाँ पे कोई भी लेना देना नहीं है। ग्राफ इस तरीके से चलता है, normalisation में एक स्लोप इस तरह का हमारा बनता है, जैसे जैसे आपके मार्क्स बढ़ते हैं जनरली वैसे ही आपका नॉर्मलाइज्ड स्कोर जो इंक्रीमेंट हमें देखने को मिलेगा वो भी बढ़ जाएगा। तो हमें ज्यादा से ज्यादा स्कोर करना होता है। लेकिन एक शिफ्ट ऐसी भी होती है जिसमें उल्टा हो जाता है, तो वो भी देखेंगे हम, ठीक है। तो नाइन तारीख की अगर हम शिफ्ट की बात करें तो जैसे जैसे आपके मार्क्स बढ़ेंगे आपका जो नॉर्मलाइज्ड स्कोर है वो भी बढ़ जाएगा, ठीक है। एक स्लोप में इंक्रीमेंट होगा, ये चीज समझ आ गई ना। जैसे आप यहाँ पे देखोगे एक बंदा था जिसके seventy eight point seven five marks थे, normalisation किया गया, फाइनल स्कोर उसका कितना बन गया, एट्टी टू पॉइंट सिक्स एट बन गया, उसमें इंक्रीमेंट कितने का हुआ, थ्री पॉइंट नाइन थ्री का हुआ। ऐसे हम बढ़ते रहेंगे, जैसे रो मार्क्स अब हम पहुंचे हम हंड्रेड पॉइंट टू फाइव पे, तो यहाँ पे हमारा उनका बन गया one zero five point five one, average increment कितना हुआ फोर पॉइंट एट फाइव का, ठीक है। थोड़ा सा स्कोर बढ़ गया तो यहाँ पे एवरेज इंक्रीमेंट हमारा हल्का सा और बढ़ गया पॉइंट में। तो इस तरह से हम धीरे धीरे बढ़ेंगे तो एक पर्टिकुलर रो स्कोर पे अगर हम बात करें, अगर दो कैंडिडेट्स के बिल्कुल सेम रो स्कोर बन रहा है तो उनका जो मार्क्स इंक्रीमेंट होगा वो भी सेम होगा। लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे हमने देखा 78 पे कितने का बढ़ रहा था, लगभग चार नंबर बढ़ रहे हैं। इसी तरह हम इस लैडर में बिल्कुल नीचे चले जाएंगे तो यहाँ पे आए हम 151.25, जो हम लोगों ने डेटा दिया था उसमें मैक्सिमम इतना गया था एक बंदे का, ठीक है, उसका मैक्सिमम इंक्रीमेंट यहाँ पे हमें देखने को मिला सेवन नंबर का, ठीक है। तो पहले स्टार्टिंग में चार नंबर का था, वो फिर सात नंबर का हो गया। अब इसी तरह ये ग्राफ क्या है, कुछ इस तरीके से है, तो इसका मतलब ये है कि एक पॉइंट ऐसा भी आया होगा, हो सकता है किसी के दो नंबर हो तो उसका रो स्कोर अगर दो है तो फाइनल स्कोर भी उसका दो ही रहेगा, ठीक है। यहाँ पे क्या था हमारे पास अस्सी था, तो यहाँ पे चार नंबर बढ़े। यहाँ पे हमारे पास आया 140, तो यहाँ पे हमारे छह नंबर बढ़े लगभग, ठीक है। तो अगर ये पीछे और चले जाएंगे हम तो एक पॉइंट ऐसा भी आता है जहाँ पे आपका कुछ भी नहीं बढ़ेगा, तो ये सभी में होता है और ये वेरी करता है, ये पॉइंट कहीं भी हो सकता है, हो सकता है ये बीस नंबर पे हो, हो सकता है जीरो के नेगेटिव ट्वेंटी पे हो, ठीक है, ये पॉइंट कहीं भी हो सकता है। लेकिन ग्राफ इंक्रीमेंट का ग्राफ हमारा ऐसा यहाँ पे हमें देखने को मिला नौ तारीख शिफ्ट वन में। अब ऐसे ही मैं आपको एक बार फिर दिखा देता हूँ, एक्यूरेसी का कोई रोल नहीं है। नौ तारीख शिफ्ट वन के ही दो एस्पिरेंट का हमारे पास स्कोर कार्ड है, ठीक है, इनका स्कोर है एक सौ चौदह और आप देखोगे यहाँ पे इंग्लिश में इनके मार्क्स हैं इकतीस, बाकी सब्जेक्ट में अलग अलग मार्क्स हैं, तो हम इससे कंपेयर कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखोगे इंग्लिश में दूसरा एस्पिरेंट है, उसका डेटा कितना है, उसके इंग्लिश में मार्क्स हैं यहाँ पे twenty five point five, marks change हो गए, अलग कैंडिडेट है। और आप यहाँ पे देखोगे इनका जो रो स्कोर है टोटल, इनका भी one four one one four है और फाइनल नॉर्मल स्कोर one one nine point four four two nine three है, यहाँ पे भी one one nine point four four two nine three. मतलब normalisation accuracy has no role to play in the normalisation process, ये चीज क्लियर रखो अपने दिमाग में, ठीक है। ऐसे ही मैंने कल भी एक वीडियो बनाई थी, ग्यारह तारीख शिफ्ट टू के कैंडिडेट का डेटा है, ठीक है। इनका क्या था रो स्कोर आप देखोगे यहाँ पे one thirty one point seven five था, नॉर्मलाइज स्कोर इतना बन गया था one forty seven point four five five eight three. और ऐसे ही दूसरे एस्पिरेंट का डेटा है जिनका रो स्कोर बिल्कुल सेम था और नॉर्मलाइज स्कोर भी इनका सेम था, ठीक है। तो दोनों का रो स्कोर one thirty one point seven five है और नॉर्मलाइज स्कोर वन फोर्टी सेवन है, यहाँ पे भी सेम है, ठीक है। तो एक्यूरेसी का कोई रोल नहीं है, ये क्लियर हो गई। अब हम आते हैं नाइन तार, नौ तारीख के शिफ्ट टू के डेटा पे। अब यहाँ पे आप देखोगे अगर चौहत्तर नंबर है आपके तो इंक्रीमेंट हो रहा है पांच नंबर का, ठीक है। और ऐसे ही आप बढ़ते रहोगे आगे आगे, अगर आपके नंबर कितने बन रहे हैं एक सौ तिरपन बन रहे हैं, तो यहाँ पे इंक्रीमेंट हो गया बारह नंबर का। तो इसमें ज्यादा हमें चेंज देखने को मिला, यहाँ से छह से हम बारह पे पहुंच गए, ठीक है। तो ये ग्राफ है, कभी इसका स्लोप छोटा होता है इंक्रीमेंट का, कभी इसका स्लोप ज्यादा हो जाता है। तो हमें क्या कोशिश करनी है, हमें ज्यादा से ज्यादा स्कोर करना है, जितना ज्यादा स्कोर होगा हो सकता है आपके मार्क्स ज्यादा बढ़ जाए। चौहत्तर नंबर पे आपके सिर्फ छह नंबर बढ़ रहे थे, लेकिन जैसे ही आप एक सौ तिरपन नंबर पे पहुंचे तो आपके बारह से तेरह नंबर बढ़ गए। क्लियर, ठीक। तो इस तरीके से चल रहा है यहाँ पे नौ तारीख शिफ्ट वन में। अब नौ तारीख शिफ्ट टू, ग्यारह तारीख शिफ्ट वन का देख लेते हैं, दस तारीख को आपका पेपर नहीं हुआ था, तो उसमें अगर हम बात करें यहाँ पे काफी ग्यारह तारीख में काफी ज्यादा एडवांटेज मिला है normalisation से। फायदा क्या हुआ है देखो, यहाँ पे चौंसठ नंबर थे, चौंसठ के बारह बढ़ गए, छिहत्तर पॉइंट थ्री सिक्स हो गए, ठीक है, स्टार्टिंग में यहाँ पे आपके नवासी नंबर आए तो यहाँ पे तेरह नंबर बढ़ गए, ठीक है। और ऐसे ऐसे आपका स्कोर जैसे जैसे बढ़ता जाएगा आपके मार्क्स बढ़ते रहेंगे, ठीक है। हम लास्ट में आ जाते हैं, यहाँ पे वन फोर्टी थ्री पॉइंट फाइव पे, फाइव पे पहुंचा तो फिफ्टीन पॉइंट सिक्स फाइव बढ़ गया आपका, ठीक है। तो अगेन क्या हो रहा है, ग्राफ इस तरीके से है, लेकिन यहाँ पे गैप कितने का आया, यहाँ पे 12 से लेके साढ़े बारह से लेके पंद्रह, साढ़े बारह से लेके पंद्रह तक ही बढ़ा, मतलब ज़्यादा कुछ वेरिएशन हमें यहाँ पे देखने को मिला, सभी को लगभग एवरेज सा बढ़ा। तो हम कहेंगे जो इसका स्लोप है वो बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा सा स्लोप है, ठीक है। तो ज़्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ रहा, लगभग सेम से नंबर सभी के बढ़ रहे हैं, ठीक है। बारह से पंद्रह की रेंज में सभी लोगों के मार्क्स बढ़े होंगे शिफ्ट में। उसके बाद हमारे पास आता है डेटा ग्यारह तारीख शिफ्ट टू का, ठीक है। इसमें भी ऐसे ही हुआ, इसमें भी काफी अच्छे नंबर बढ़े लोगों के। सत्तावन तारीख की बात करें, सत्तावन अगर आपके नंबर है fifty seven point seven five तो आपके ग्यारह नंबर बढ़ रहे हैं, और इसी तरह से चलेगा आप। और यहाँ पे ग्यारह से सोलह, एक सौ इकतालीस नंबर तक अगर आप पहुंचते हो यहाँ पे तो आपके सोलह नंबर पहुंच रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा स्लोप बढ़ गया, लेकिन वही है ग्यारह से सोलह लगभग इतने नंबर आपको बढ़े। और हो सकता है शिफ्ट में सोलह पॉइंट टू फोर है, किसी के और भी ज़्यादा नंबर रहे हो, एक सौ साठ नंबर भी रहे हो, तो उसके यहाँ पे अट्ठारह या बीस नंबर बढ़ के एक सौ अठहत्तर कुछ बन गए होंगे, ठीक है। तो हमारे पास जो डेटा है उसमें मैक्सिमम one forty one point two five गया, ठीक। तो इस वाली शिफ्ट में सबसे ज़्यादा एडवांटेज मिला है normalisation का, that is eleventh December shift two, ठीक है। इसमें सबसे ज़्यादा मार्क्स बढ़े हैं लोगों के normalisation के बाद। उसके बाद बात कर लेते हैं एक बार बारह तारीख शिफ्ट वन के डेटा की, ठीक है। बारह तारीख शिफ्ट वन को अगर हम देखें यहाँ पे, इसमें normalisation उल्टा हो गया। normalisation उल्टा कैसे हो गया? अगर आपका रो स्कोर पचास है, ठीक है, तो आपके दस नंबर बढ़ रहे हैं, लेकिन जैसे जैसे आपका मार्क्स बढ़ेगा, रो स्कोर बढ़ता जा रहा है आपका, लेकिन जो मार्क्स बढ़ रहे हैं वो कम होते जा रहे हैं। तो इसमें इस ग्राफ क्या चला गया हमारा, उल्टा चला गया। तो एक शिफ्ट ऐसी भी होती है जिसमें ऐसा होता है, ठीक है। ये कौन सी शिफ्ट रही, बारह तारीख की शिफ्ट वन, इसमें आपके मार्क्स बढ़ेंगे, रो स्कोर बढ़ रहा है, तो नॉर्मलाइज होने के बाद मार्क्स क्या हो रहे हैं, डिक्रीज कर रहे हैं। सेम चीज हमारी हुई थी SSC cgl 2018 टीयर टू में, ठीक है। उसमें जो तेरह तारीख का पेपर था इंग्लिश का, उसमें जब normalisation किया गया था, तेरह तारीख को आपका पेपर हुआ था टीयर टू का इंग्लिश का, उसमें क्या हुआ था, स्टार्टिंग में जिसके कम मार्क्स थे उसके ज़्यादा बढ़ रहे थे और जिसके ज़्यादा मार्क्स थे उसके कम बढ़ रहे थे normalisation से, ठीक है। तो ऐसा भी होता है, एक शिफ्ट ऐसी भी निकल के आती है जिसमें ग्राफ उल्टा चला जाता है normalisation का। अब ये क्यों होता है, कैसे होता है, ये नहीं कह सकते, लेकिन हाँ एक शिफ्ट ऐसी भी आ जाती है। तो कई बार हमें डिसएडवांटेज यहाँ पे इसका मिलता है, लेकिन बहुत ज़्यादा मेजर डिफरेंस भी नहीं है। आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे दस पॉइंट सेवन फाइव बढ़ रहे हैं और यहाँ पे एट पॉइंट, तो मतलब गैप सिर्फ टू का ही है, बाकी हमें ये वाला नहीं देखना, ठीक है। तो मोस्टली शिफ्ट अब तक हमने जितनी भी देखी उसमें यही है क्या ना, मार्क्स बढ़ रहा है तो आपका जैसे जैसे आपका रो स्कोर बढ़ रहा है आपको नॉर्मलाइज्ड मार्क्स भी क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है। बाकी शिफ्ट में ये चल रहा है तो इसमें भी ऐसे चलेगा। अच्छा, बीच में अगर एक आधा डेटा आपको ऐसा मिल जाए ना तो जो अजीब हो या नेगेटिव जा रहा हो यहाँ पे, तो हो सकता है कैंडिडेट ने मुझे फेक डिटेल्स दी हो, ठीक है, पूरा वेरीफाई नहीं कर पाया मैं एक एक डेटा को जाके, लेकिन जहां मुझे गलती लगी वहां पे मैंने चेक करा, एक्यूरेसी पे ध्यान दिया, ठीक है। एक आधा डेटा हो सकता है मिस हो गया हो मेरे से और उसमें गलती आ गई हो, ठीक है। बाकी जो मैं बता रहा हूँ ग्राफ वैसे ही चल रहे हैं। उसके बाद अब बात कर लेते हैं बारह तारीख शिफ्ट टू की। बारह तारीख शिफ्ट वन में हमने देखा क्या गया है, स्लोप उल्टा गया बारह तारीख शिफ्ट वन में, और बारह तारीख शिफ्ट टू की बात करेंगे तो यहाँ पे भी हमें स्लोप उल्टा देखने को मिला, ठीक है। जैसे जैसे आपके क्या हुए, नॉर्मलाइज्ड मार्क्स इंक्रीज होते गए, ठीक है, जैसे जैसे आपका रो स्कोर इंक्रीज होता गया आपका नॉर्मलाइज्ड स्कोर भी डिक्रीज होता चला गया। ठीक है, जो इंक्रीज होना था स्कोर में वो डिक्रीज होता चला गया। तो 12 तारीख शिफ्ट टू में हमें भी ये चीज़ देखने को मिली। उसके बाद 13 तारीख शिफ्ट वन की बात करते हैं। ठीक है, ये वाला डेटा गलत है, यहाँ पे बीच वाला किसी ने गलत डेटा इनपुट डाल रखा है। ठीक है, जनरली क्या हो रहा है, यहाँ पे मार्क्स बढ़ते जा रहे हैं, जैसे जैसे आपके मार्क्स रो मार्क्स बढ़ रहे हैं आपका नॉर्मलाइज स्कोर भी बढ़ रहा है। ठीक है, जैसे जैसे रो मार्क्स बढ़ रहे हैं, यहाँ पे आपका इंक्रीमेंट छह नंबर का था, यहाँ पे आपका नौ नंबर का हो गया। तो जैसे जैसे रो मार्क्स बढ़ रहे हैं वैसे ही इंक्रीमेंट हो रहा है, तो सेम है स्लोप पॉजिटिव। और उसके बाद तेरह तारीख शिफ्ट टू पे आते हैं। ठीक है, ये अकेली ऐसी शिफ्ट थी जिसमें मार्क्स डिक्रीज हुए हैं। जिन लोगों ने तेरह तारीख शिफ्ट टू को पेपर दिया, हो सकता है ये सबसे ईजिएस्ट शिफ्ट रही हो या कोई और भी फैक्टर हो सकता है, नंबर ऑफ एस्पिरेंट्स कितने बैठ रहे हैं पेपर वाले दिन, उसका भी फर्क पड़ता है, और भी बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। ठीक है, एक तो नंबर ऑफ एस्पिरेंट्स कितने बैठे हैं उससे बहुत फर्क पड़ता है। अगर लार्ज डेटा होता है तो एवरेज आपका टोटल कम चला जाता है, उसमें ज़्यादा एडवांटेज मिल जाता है। जिस शिफ्ट में सबसे ज़्यादा बच्चे बैठेंगे उस शिफ्ट में सबसे ज़्यादा मार्क्स इंक्रीज होते हैं, ये चीज़ भी हमने नोट करी थी। ठीक है, तो अगर इस शिफ्ट में कम बच्चे बैठे होंगे तेरह तारीख शिफ्ट टू में, तो आपका क्या होगा, यहाँ पे एडवांटेज थोड़ा कम मिलेगा आपको normalisation का, ये हो जाता है। ठीक है, बाकी कम डेटा होता है तो उसमें एवरेज स्कोर से बहुत ज़्यादा वेरिएशन हमें देखने को मिलती है, तो हम कुछ कह नहीं सकते एग्जैक्टली। लेकिन इस शिफ्ट की बात करें, ये इकलौती शिफ्ट थी जिसमें आपके क्या हुए, मार्क्स डिक्रीज भी हुए, जिसका जिसके बहत्तर पॉइंट पाँच नंबर थे normalisation से पहले, रो स्कोर इतना था, उनके अप्रॉक्सीमेटली दो नंबर कट गए और उनके इतने रह गए। और जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे यहाँ पे तो आप देखोगे यहाँ पे क्या हुआ, फिर धीरे धीरे पॉजिटिव चला गया ये ग्राफ। ठीक है, ये इसका पॉजिटिव पॉइंट कहाँ पे आया, लगभग 133 नंबर के आसपास। ठीक है, अगर आपके 133 नंबर है उससे ऊपर है तो आपके मार्क्स बढ़ेंगे normalisation में, उससे नीचे है तो normalisation मार्क्स घट रहे हैं। ठीक है, तो इसमें भी आपको क्या करना है, मैक्सिमम स्कोर करना है। ठीक है, तो अब तो हमें टारगेट तो यही करना है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करना है, बाकी normalisation का बेनिफिट कितना मिलता है वो देखने वाली चीज़ है, लेकिन बहुत ज़्यादा इंपैक्ट भी नहीं है। ऐसा भी नहीं है कि अगर आपका क्या हो गया यहाँ पे, अगर ऐसा भी नहीं है अगर आपके सत्तर नंबर हैं तो आपके बहुत ज़्यादा घट गए, या फिर अगर आपके एक सौ पचास नंबर आ गए तो बहुत ज़्यादा बढ़ गए। ठीक है, तो पाँच छः नंबर का वेरिएशन रहता है जनरली अगर normalisation इस तरीके से हो रहा है। SSC cgl 2018 टीयर वन में देखा था, वहाँ पे 40-40 नंबर का इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा था, उस टाइम पे ग्राफ हमारे कुछ इस तरीके से जा रहे थे। तो normalisation में कुछ भी हो सकता है। ठीक है, ये चीजें हैं बस, लेकिन ये है कि एक ग्राफ चल रहा होता है, आपको बस ये समझ के चलना है कि normalisation से नुकसान नहीं है, मोस्टली फायदा ही होगा अगर कोई गलत काम नहीं हो रहा, मतलब कुछ डिसएडवांटेज आपको नहीं मिल रहा है। जैसे कि फर्स्ट डे फर्स्ट शिफ्ट की बात करें, जनरली उसमें इंक्रीज होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, लास्ट डे लास्ट शिफ्ट में थोड़ी प्रॉब्लम रहती ही है। ठीक है, normalisation में मार्क्स घटने के चांसेस रहते हैं क्योंकि मेमोरी बेस से काफ़ी ज़्यादा लोग सारी चीज़ें कर जाते हैं और उसमें एवरेज का स्कोर बढ़ जाता है, जिस वजह से normalisation का इतना एडवांटेज नहीं मिल पाता। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें रहती हैं। अब हमारे पास डेटा है तीस दिसंबर की शिफ्ट का, बहुत कम लोगों ने पेपर दिया था, और अगर हम बात करें यहाँ पे इसमें normalisation का अच्छा बेनिफिट मिला। अगर एवरेज स्कोर आपका 95.75 था तो तेरह नंबर बढ़े, 99 था तो यहाँ पे 14 नंबर बढ़ गए। हो सकता है किसी के यहाँ पे 140 नंबर हो तो यहाँ पे 160 पैंसठ भी हो गए हो। ठीक है, डेटा बस दो लोगों का आया तो यही है हमारे पास डेटा, जो डेटा है मैं वही बता रहा हूँ आपको। ठीक है, तो ये चीज़ भी होती है। इसके बाद एक बार समरी देख लेते हैं। समरी की अगर हम बात करें टोटल एवरेज इंक्रीमेंट सभी शिफ्ट में मिला के जो हमने एवरेज इंक्रीमेंट निकाला वो लगभग नौ नंबर का रहा सभी लोगों के लिए। मैक्सिमम इंक्रीमेंट सत्रह से अट्ठारह नंबर मान के चल सकते हो आप, तो बहुत बड़ा NORMALISATION नहीं हुआ, जैसे cgl 2018 ईयर में पैंतालीस पैंतालीस नंबर भी लोगों के बढ़े थे, लेकिन इस सीपीओ में इस बार ऐसा कुछ नहीं हुआ। मैक्सिमम डिक्रीमेंट की बात करूं, ज़्यादा घटे नहीं, जितना डेटा हमारे पास आया उसमें दो नंबर तक ही घटे, ठीक है। हो सकता है किसी के बहुत कम नंबर हो, जैसे कि हमने तेरह तारीख शिफ्ट वन की बात करी, सॉरी तेरह तारीख शिफ्ट टू की बात करी जिसमें मार्क्स घट रहे थे, उसमें अगर किसी के चालीस एक नंबर होंगे, हो सकता है किसी के चालीस नंबर रहे हो तो हो सकता है उसके सैंतीस या छत्तीस भी रह गए हों, लेकिन ज़्यादा डिक्रीमेंट हमें देखने को मिला, सिर्फ दो नंबर का डिक्रीमेंट देखने को मिला, ठीक है। और अगर हम बात करें ज़्यादातर शिफ्ट्स में क्या हुए हैं, मार्क्स इंक्रीज हुए हैं, ठीक है। मार्क्स सिर्फ एक शिफ्ट में डिक्रीज हुए हैं, जो कि हो सकता है ईजीएस्ट शिफ्ट रही हो, जो कि तेरह दिसंबर की शिफ्ट टू थी, ठीक है। जैसे जैसे हमारा रो स्कोर में मार्क्स इंक्रीज कर रहा है, नॉर्मलाइज स्कोर भी इंक्रीज कर रहा है मोस्ट ऑफ द शिफ्ट में। एक दो शिफ्ट ऐसी भी है जिसमें नॉर्मलाइज रो स्कोर जैसे इंक्रीज कर रहा है, नॉर्मलाइज स्कोर थोड़ा सा घट रहा है, ठीक है। लेकिन उसमें भी यही एक्यूरेसी का कोई भी रोल नहीं है। अगर आपका एक दिन सपोज करो एक बंदा है जिसका अभी cgl होने वाला है, तो तीन मान लेते हैं, तीन मार्च से आपका पेपर है, तीन मार्च शिफ्ट वन को पेपर है, ठीक है। दो कैंडिडेट्स दोनों का सेम डे पेपर आया, ठीक है, सेम शिफ्ट में पेपर हुआ, दोनों का स्कोर एक सौ चालीस बन रहा है, इसका भी और इसका भी, चाहे एक्यूरेसी कितनी भी हो, दोनों का नॉर्मलाइज स्कोर अगर बढ़ना है तो हो सकता है दोनों का एक सौ पचास, एक सौ पचास ही बने, ठीक है, तो उसमें कोई वेरिएशन नहीं आएगा। तो accuracy has no role to play in the normalisation process, again repeat कर रहा हूँ, तो एक्यूरेसी से यहाँ पे घबराना नहीं है और ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करना है आपको, स्कोर जितना अच्छा होगा उतने ही आपके ज़्यादा मार्क्स होंगे, ठीक। तो बस ये सारी चीज़ें मुझे आप लोगों के साथ डिस्कस करनी थी। बाय, टेक केयर, जय हिंद, ऑल द बेस्ट।